आज मैं बहुत दिनों के बाद अपना टुटोरियल दे रही हूँ क्योंकि मैं भी आप बच्चों की तरह समर वेकैशन की छुटिया मनानी चली गई थी तो आज को टापिक हम लोग स्टार्ट करते हैं पिछले क्लास में मैंने आप लोगों को सेल का एक फ्लो चार्ट बना कर समझाया था आज मैं इसके बारे में कुछ डिटेल्स बताऊंगी पिछले क्लास में मैंने बताया था कि सबसे पहले सेल बनता है बहुत सारे सेल मैं से न म्लते हैं तो टीसू बनते हैं फिर टीसू से ओर्गन से और न से ओर्गन सिस्टम और तब जाकर और्गनिज्म बनता है इसके बाद मैंने यह बिटाया था फ्लोचार्ट के माधियम से कि सेल two parts में divide होते हैं एक है unicellular और दूसरे होते हैं multicellular unicellular यानी uni जिसका मतलब होता one and cellular यानी cell मतलब हम कह सकते हैं कि one cell वाले organism को हम unicellular कहते हैं इसके एक्जाम्पल में हम लोग देखते हैं Amoeba, Paramecium, Climatomonas, आदी तो हम लोग Amoeba के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं Amoeba एक ऐसा जीव है क्योंकि Unicellular है सिर्फ और सिर्फ एक सेल का बना हुआ है इसकी सरीर में जितनी भी किरियाएं होती है चाहिए वह क्या कहता है respiration, extraction, growth हो या फिर reproduction हो सारी की सारी प्रकिरियाएं इनमें एक सेल के द्वारा होती है Unicellular सेल जो Amoeba है यह शूडो पोडिया यह जो इसका बहारी लेयर है इसकी help से इधर उधर मूव करता है बोजन का ग्रहन करता है और अपने सरीर से अस्षिष्ट पदात को बाहर भी इसी छिद्री के द्वारा निकालता है इसके अंदर एक Uniquillius पाई जाता है क्योंकि यह अपने pseudopodia की मदद से मूव करता है इसलिए इसका shape और size हमेशा बदलते रहता है यानि irregular होता है अन्यमित होता है कोई एक निस्चित आकिरती इसकी नहीं होती है साथ ही यह पूर्ण विक्सित मतलब पूरी तरह से developed होता है और खुद इंडिपेंडेंटली सिर्फ अपने वन सेल की help से ही अपने जीवन की सारी क्रियाएं कर सकता है मुर個 आंड ऐंड इसके बना है जिसे हम्यंतों मैक्रोक स्कोर्क के देखिक सकते हैं लेकिन इसको मैक्रोस्कोर नहीं नहीं देख सकते हैं बट अंडा ये भी एक अलके उसी काका बना हुआ है किन्तों हम इसको माइक्रोस्कोप की हेल्स से देख सकते हैं मैंने अपने सौर्ट टूटोरियल में आप लोगों को बताया था कि जब हम अंडे को बॉयल करते हैं अर् इसके ऊपर जो बाहरी लेयर वाइट कभरीं होता है जिसको ठिल का अम लोग बोलते हैं अंडे का वालने के बाद प्लाइक को हटाकर फेक देते हैं उसके बाद जो white layer गुदा वाला होता है उसको हम लोग albumine कहते हैं और उसके अंदर जो गोल जैसा yellow color का होता है उसको jog कहते हैं हाई अब हम लोग multi-cellular के बाने में जाने multi यानि many और cellular यानि cell तो इसके नाम से ही पता है जिस organism का निर्मान one से अधिक यानि one more than one कोशिका से होता है उसको क्या बोलते हैं multi-cellular example में algae fungi farm human जितने भी living things होते हैं सब multi-cellular में आते हैं इसके लाब एक और point है कि किसी भी cell के size का संबंद ध्यान से सुनिएगा आप लोग किसी भी cell के size का संबंद किसी plant या animal के size से नहीं होता है ऐसा नहीं है कि क्या कहता है कि अगर हम ऐसा सोचें कि हाथी का sale हाथी का sale चुए की sale से ज़्यादा बढ़ा होगा तो ऐसा नहीं होता है भले ही हाथी की sale की संख्या छूय की सेल के संख्या बिध ten j Humanique जाता होगी उनकी साइज में कोई बीडिया सवाट नहीं होगा पलके उनका नमबर बढ़ेगा और ढ़ंग उनके कियाया साइस माय अधिया इसके अलावा एक और एक्जामपल हम लोग दे सकते हैं प्लांट में जैसे कि रोज के प्लांट में ज्यादा कम सेल होंगे जबकि वट ब्रिक्ष के प्लांट में ज्यादा सेल होंगे थेंक यू प्लीज सपोर्ट माई चैनल